Season four episode thirteen start होता है और हमें वॉल्टर Gus की गाड़ी से उस बॉम्ब को निकालते हुए दिखता है। वो जब वो बॉम्ब निकालता है तो वो नीचे जेसी से मिलने आता है। उसके बैग में ही बॉम्ब होता है तो जेसी उसे बोलता है कि क्या तुम हॉस्पिटल में बॉम्ब लेकर आए हो? फिर वॉल्टर उसे बोलता है कि Gus को पता था कि हम कुछ प्लान कर रहे हैं, क्या तुमने उसे कुछ बोला, उससे तुमने क्या बात की, यह सब वॉल्टर उसे पूछ रहा होता है। फिर जेसी को कुछ भी नहीं पता होता तो वॉल्टर उसे बोलता है कि क्या दूसरा कोई प्लेस है जहाँ वो आ सकता है, वो रेगुलरली जाता है, तुम्हें कुछ भी पता हो तो तुम मुझे बता दो। फिर वहाँ डिटेक्टिव आ जाते हैं, वो जेसी से कुछ सवाल पूछना चाहते हैं। जेसी ने ricin के बारे में एंड्रिया को बताया हुआ होता है तो इसलिए अब ये एक इशू हो चुका होता है। ricin जो पॉइजन है वो किसी को भी नहीं मिलता और इसलिए अब पुलिस उससे बात करना चाहती है। वो उसे लेकर जाते हैं। फिर वो एजेंट उनके रूम में जाकर उससे बात कर रहे होते हैं। वो बोलते हैं ये तुम्हें कैसे पता चला कि वो पॉइजन होगा? जैसे बोलता है मेरी इंस्टिंक्ट थी इसलिए मुझे पता चला। तो एजेंट उससे पूछते हैं कि इतना स्पेसिफिक तुम्हें पॉइजन का नाम भी पता था? जब तुमने डॉक्टर को बोला तो डॉक्टर को लगा कि ये पॉसिबल हो सकता है, तो उससे ट्रीटमेंट डॉक्टर ने स्टार्ट कर दी और रिजल्ट भी आना शुरू हो गया। तो क्या ये कोइंसिडेंस था? तुम अब जाने के लिए फ्री हो, पर अगर टेस्ट में आ गया कि जो पॉइजन तुमने बोला था वही पॉइजन ब्रॉक को हुआ है तो तुम बहुत ही ट्रबल में हो सकते हो। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया है कि वॉल्टर सॉल के यहाँ आ जाता है। सॉल के यहाँ आने के बाद उसकी जो सेक्रेटरी होती है वही वहाँ होती है। दरवाज़ा वो खोल नहीं रही होती तो इसलिए वॉल्टर दरवाज़ा तोड़ देता है। वो सेक्रेटरी उस पर चिल्लाती है। फिर वो उस सेक्रेटरी से पूछता है कि सॉल कहाँ है? वो बोलती है कि मुझे नहीं पता। फिर वो उसे बोलता है कि हम डेंजर में हैं, मुझे बहुत ही ज़्यादा जल्दी है। वो उसे बोलती है कि तुम हमेशा डेंजर में ही होते हो। वो बोलती है कि तुमने दरवाज़ा भी तोड़ दिया, मैं अब घर जाने वाली थी पर मुझे अब वेट करना पड़ेगा उस दरवाजे को फिक्स करने का और इसके पैसे कौन देगा। फिर वॉल्टर जेब से सेवनटीन हंड्रेड डॉलर्स निकालता है और उसे दे देता है। वो उसे फिर ब्लैकमेल करती है, अगर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स उसे मिले तो ही वो सॉल का पता या नंबर उसे देगी। फिर वॉल्टर घर पहुंच जाता है। जब वो घर पहुंचता है तब उसे लगता है कि उसके घर में कुछ लोग हो सकते हैं जो उसका वेट कर रहे होंगे उसे मारने के लिए। तो वो आइडिया लगाता है और उसके नेबर को कॉल करता है। उसके नेबर को बोलता है स्काइलर में और हम एक वैकेशन पे गए हैं और वॉल्टर जूनियर का लगता है कि गैस हमारा ऑन रह गया होगा, तो ये बहुत ही बुरा होगा कि अगर गैस ऑन है तो क्या तुम जाकर चेक कर सकती हो, उसके पास की होती है। तो ये वॉल्टर उससे पूछता है। फिर वो जाकर घर में चेक करती है, तभी वॉल्टर देखता है कि उसके बैकयार्ड से दो लोग बाहर निकल आए। जब वो वापस अपने घर पर चली जाती है तब वॉल्टर घर में आता है। वॉल्टर पैसे लेता है और फिर से वो दो लोग वहाँ आ जाते हैं। फिर वॉल्टर बैकयार्ड से निकल जाता है और वहाँ से भाग जाता है। अभी भी वो एजेंट जेसी से बात कर रहे होते हैं, पर तभी सॉल वहाँ आ जाता है और सॉल उनको बोलता है कि अब यहाँ से तुम्हें चले जाना चाहिए। जब वो दोनों निकल जाते हैं तो सॉल उसे बोलता है कि तुम यहाँ बहुत ही सेफ हो। फिर सॉल उसे पूछता है कि क्या तुमने इस बारे में कुछ सोचा, यानी कि वॉल्टर जब Gus के बारे में पूछ रहा था कि Gus किस लोकेशन पे जाता है और कहाँ वो रेगुलरली विजिट करता है। फिर जेसी सॉल को बताता है कि ओल्ड एज होम में वो डॉन सालामांका से मिलने जाता है। ये सब सॉल उसे समझाता है, ओल्ड एज होम के बारे में उसे बताता है। वॉल्टर को लगता है कि ये कुछ भी इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, पर सॉल फिर उसे बताता है कि जब भी वो डॉन सालामांका को किसी आदमी को मारता है तब उसे बताने वो जाता है। तब वॉल्टर को पता चलता है कि एक रिवेंज का रिलेशनशिप है, तो ये यूज़फुल हो सकता है। फिर वॉल्टर डॉन सालामांका से मिलने जाता है। वो उसे बोलता है कि हमारे डिफरेंसेस है, तुम मुझे भी हेट करते हो, पर मैं किसी और एक आदमी को जानता हूँ जिससे तुम और भी हेट कर सकते हो, हम एक दूसरे को हेल्प कर सकते हैं। फिर हमें दिखाया गया है डॉन सालामांका उसकी जो केयरटेकर होती है उसे बुलाते हैं। उसके पास एक बोर्ड होता है, उस बोर्ड पर सब अल्फ़ाबेट्स होते हैं। अगर डॉन सालामांका को कुछ चाहिए होता है तो वो रिंग्स बजाते हैं उस अल्फ़ाबेट से और वो लिखती जाती है और उसे पता चलता है कि डॉन सालामांका को क्या चाहिए है। फिर डॉन सालामांका उसे बताते हैं DEA, यानी कि अब वो DEA से बात करना चाहते हैं। स्काइलर और वॉल्टर जूनियर मरी के पास ही होती है और मरी वॉल्टर को बोल रही होती है कि तुम्हें यहाँ आ जाना चाहिए, पर वॉल्टर सुन नहीं रहा होता तो वो उससे गुस्से से बोलती है तुम वही रहो कार फ्रेशनर बेचते हुए। वो स्काइलर से भी सपोर्ट के लिए पूछती है, पर स्काइलर बोलती है वो यहाँ जब आएगा, वो आना चाहेगा तब वो आ सकता है। हैंक अभी भी लॉन्ड्री के जो फोटोज़ उसके पार्टनर ने निकाले होते हैं वो देख रहा होता है। जब उसका पार्टनर उसे देखने के लिए घर पर आता है वो उसे बोलता है कि अभी भी वो तुम लॉन्ड्री पर ही अटके हो, तो वो उसे बताता है कि ये जो लॉन्ड्री है इसमें हमने दो बड़े-बड़े यूनिट्स देखे, इसमें से जो एक यूनिट है वही लगेगा इस साइज़ की लॉन्ड्री चलाने के लिए। अगर वो कुछ हाइड कर रहे होगे तो इस दूसरे मशीन में ही कुछ होगा। तो फिर उसका पार्टनर उसे बोलता है कि ये तुम्हें कैसे पता चला, तो हैंक ने ये ऑनलाइन जाकर इलेक्ट्रिशियन से पूछा होता है। फिर उसका पार्टनर उसे बोलता है कि तुम्हें तुमसे मिलने के लिए डॉन सालामांका आए हैं। डॉन सालामांका से हमने पूछताछ करने की चार घंटे कोशिश की, पर अभी भी वो तुमसे ही बात करना चाहते हैं। मरी उसे बोलती है कि तुम अभी नहीं जा सकते, ये कुछ प्लान हो सकता है। पर फिर हमें नेक्स्ट सीन में डायरेक्टली डॉन सालामांका के पास हैंक दिखाया गया है। वो एक रूम में होते हैं, बहुत सारे एजेंट्स भी वहाँ होते हैं और पूछताछ कर रहे होते हैं। डॉन सालामांका फिर उसके केयर टेकर लेडी के साथ होते हैं और वो डिक्टेट कर रहे होते हैं अल्फ़ाबेट से। वो डिक्टेट करते हैं कि सक माए, और हमें पता ही है आगे क्या हो सकता है। वो उनको कुछ भी बता नहीं रहे होते। नेक्स्ट वर्ड भी वो बोलते हैं, फिर भी वो फक यू ही बोलते हैं और ये कुछ भी हेल्पफुल नहीं होता। फिर वो उस बिल्डिंग से निकलते हुए दिखते हैं। जब वो बिल्डिंग से निकलते हुए होते हैं तभी Gus के जो आदमी होता है वो उसे देख लेता है। वो Gus को कॉल करता है। फिर डॉन सलामांका फिर से ओल्ड एज होम में आ जाते हैं और उनकी केयरटेकर लेडी जो होती है वो उन पर बहुत ही गुस्सा होती है। जब डॉन सलामांका अकेले होते हैं तो वॉल्टर वहाँ से निकलता है। वॉल्टर फिर उनसे पूछता है कि क्या तुम्हें कुछ सेकंड थॉट्स है? नेक्स्ट सीन में हमें Gus का आदमी हॉस्पिटल में आता हुआ दिखता है। वो हॉस्पिटल में आकर डॉन सलामांका के रूम में आता है और वो चेक करता है कि कुछ वायर है या कुछ रिकॉर्डिंग डिवाइस है, कैमरेज है, यानी कि उसे लग रहा होता है कि डीए ने कुछ प्लान किया होगा। उसके बाद वो Gus को कॉल करता है और Gus को बोलता है कि यह सब क्लियर है। जेसी जब इन्वेस्टिगेशन ख़त्म होने के बाद बिल्डिंग से बाहर निकलता है तब उसे Gus उठवा लेता है। Gus को जब उसका आदमी कॉल करता है और बताता है कि यहाँ सब ठीक है, यहाँ कुछ भी सर्विलेंस वगैरह नहीं लग रहा, तब Gus उसे बोलता है कि मैं वहाँ आना चाहता हूँ। Gus का आदमी उसे बोलता है कि ये ठीक होगा कि अगर मैं खुद ही इससे निपटा लूँ, पर Gus को पर्सनली डॉन सलामांका को मारना होता है। जब Gus वहाँ पहुँचता है और डॉन सलामांका से बोलता है कि क्या रेपुटेशन तुम अब तुम्हारे तुम जाने के बाद छोड़ के जा रहे हो, एक रैट, यानी कि तुमने डीए को सब बता दिया, किस तरह का आदमी डीए से बात करता है। वो फिर एक सिरिंज लेता है और डॉन सलामांका को मार देने वाला होता है। तभी डॉन सलामांका अपनी घंटी बजाते हैं और वो घंटी एक बॉम्ब से कनेक्टेड होती है। वो बॉम्ब उनके व्हीलचेयर से कनेक्टेड होता है और फिर वो बॉम्ब फट जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें Gus उस रूम से बाहर आते हुए दिखता है। हमें एक ही एंगल से वो दिखता है, पर नेक्स्ट एंगल पर जब कैमरा जाता है तो उसकी राइट साइड पूरी जली हुई होती है। फिर वॉल्टर कार पार्किंग में बैठा हुआ होता है, वो वेट कर रहा होता है कि Gus मर चुका है इस न्यूज़ का। फिर उसे रेडियो पर एक न्यूज़ मिल जाती है। जेसी लैब में जाकर कुक कर रहा होता है और उस पर एक आदमी नज़र रख रहा होता है। फिर उस आदमी को कुछ आवाज़ आती है, फिर वो ऊपर जाने लगता है। जेसी को वो हैंडकफ कर देता है और ऊपर जाता है, पर वहाँ वॉल्टर आया हुआ होता है। वॉल्टर फिर जो ऊपर होता है उस आदमी को भी मार देता है और जो जेसी पर नज़र रख रहा होता है उस आदमी को भी मार देता है। वॉल्टर जेसी को बोलता है अब हमें कुछ काम करना है। फिर वो दोनों पूरे लैब को जला देते हैं और वहाँ से निकल जाते हैं। नेक्स्ट सीन में वॉल्टर और जेसी हॉस्पिटल के पार्किंग में होते हैं। जेसी उसे बोलता है कि अब ब्रॉक ठीक है, वो ricin पॉइजनिंग नहीं था, तो वो एक लिली ऑफ द वैली ये एक फ्रूट होता है, उसे वो उसने खा लिया था। ये बहुत ही कॉमन है और डॉक्टर ने अब ये फिगर आउट कर लिया है, तो अब ब्रॉक ठीक हो जाएगा। स्काइलर फिर वॉल्टर को कॉल करती है और स्काइलर उससे पूछती है कि क्या तुमने देखा कि Gus फ्रिंग एक एक्सप्लोजन में मारा गया। वो बोल रहे थे कि वो मेथ डील करता था। फिर वो उससे पूछती है कि क्या सब ठीक है। फिर वॉल्टर उसे बताता है कि मैं जीत गया। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया है कि जो lily of the valley plant होता है वो वॉल्टर के बैकयार्ड में ही होता है। इसका मतलब ब्रॉक को वॉल्टर ने ही पॉइजन किया था। तो हमें पता चलता है कि जैसे वॉल्टर को मारने आया था तो उसका केस सही था, वॉल्टर ने ही उससे ricin चुराया था सॉल्ट के थ्रू, और फिर उसने ब्रॉक को पॉइजन किया होता है। ये सब वॉल्टर का ही प्लान होता है और यही ये सीज़न, ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है।